आग्रा किस सरवादिक लोग प्रिया चैनल सीन्यूस के आप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें सीन्यूस चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें जला स्पताल में पीजिया ट्रिक इंटेंसिव केर यूनिट वार्ड में बहतर व्यवस्थाएं की गई हैं यहां कोरोना की तीसरी लहर के दोरान अगर बच्चे संक्रमित होते हैं तो उनके बहतर इलाज की सभी सुविधाएं मौजूद हैं यहां हर बैट पर वेंटिलेटर की व्यवस्था से लेकर चिकिस्तकों की ड्यूटी का मौग ट्रिल कर तैयारियों को अच्छी तरह से परखा गया है कोरोना की तीसरी लहर और ओमीकुरोन बेरियंट्स के लिए हम कितने तैयार है इन तैयारियों का जाजा लेने के लिए हम जिलास्पताल पहुंचे हैं यह प्रविस्थवार है जहां पी आई सी यू बाड के साथ कोविड जो पेसेंट एडल्ट मरी जाएंगे उनको यहां रखा जाएगा और आपको जो गहन बाल चिकतसा एकाई है उसमर लेकर चलते हैं वहां किस तरह की बिवस्थाएं की गई हैं तो आप देख सकते हैं यहां की तरीके से पी आई सी यू बाड को बच्चों अगर पीडित होते हैं कोविड पेसेंट होते हैं तो उनको यहां लाया जाएगा और उनके लिए चालीस बैट की बिवस्था की गई है और यहां प्रॉपर आपको पूरी बिवस्था देखेगी हालां कि अभी तक ऐसा कोई मरीज आगरा में नहीं मिला है लेकिन अगर कोई अगर कोई मिलता है तो आपको हम यहां दिखा रहे हैं यह सबसे पहली जो विवस्था है पहली तस्वीर है वो सीनियूज के मात्यम से आप देखेंगे कि जिलास पताल ने किस तरीके की विवस्था की है अगर तीसी लहर आ हैंगे और ज्यादा जानकारी के लिए हम जो अधीचक हैं वर्मा जी उन से जानेंगे कि यहां क्या क्या वेश्था की गई है पीकू बार्ड के लिए हमने 40 बैड रिजर्व किये हुए हैं जिसमें यह 20 बैड आप देख रहे हो यह वेंटिलेटर बैड है हर बैड पर वेंट के हैं जो हमारे ऑक्सीजन से तो सपोर्टेड हैं जिसमें ऑक्सीजन कंसंट्रेटर हो यह सेंटल पाइपलाइन है यह 20 बैड हमारे एडल्ट के लिए भी आरक्षित हैं आप दिखाते हैं को पूरे बैड युक्त हैं आनि कोई गंभीर मरी जाता है या कोई नौनिहाल दवाईयां रखी गई हैं यह दवाईयों के लिए भी यहां किसी को इदर दर भटकना नहीं पड़ेगा यहां पूरी डिस्पेंसरी यह बनाई गई है और यह ड्यूटी चार्ट है यानि यहां अगर कोई मरीज आता है तो पहले से यह बिवस्था की गई है कि किस तरीके स यहां डॉक्टर्स रहेंगे और जो उनका सपोर्टिंग श्टाफ है वो यहां रहेगा तो आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से यहां मुस्तेदी के साथ पूरी बिवस्था है पहले से ही चुस्त दुरुस्त हैं जिस तरीके से कोरोना की दूसरी लहर आई थी उसमें हम मैं अक्सिजन के साथ बेंटी लिटर की भी किल्लत हुई थी लेकिन इस वार पहले से ही जो किल्लत थी किल्लत से हम आत्म निर्हुरता की और बड़े और इसी का ये नतीजा है कि जला स्पताल में पूरी माकूल बेवस्था की गई है अगर कोरुना की तीसरी लहर आती है और नौनिहाल पीडित होते हैं तो जला स्पताल पूरी तरीके से तैयार है जला स्पताल से अपने साथी अनेला और इंदरिजीत के साथ बिजय बगेल सी नियूस आगरा